इफेक्ट ऑफ हीट का जो लास्ट पॉइंट है that is chemical change. इसका मतलब क्या है कि जब भी हम किसी चीज़ को हीट देते हैं तो उस चीज़ की केमिकल प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती हैं, मतलब ठीक है, केमिकल चेंज आ जाता है उसमें, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है कि when a substance like wood, charcoal और paper is heated in air, it catches fire and start burning. जब भी हम कभी वुड को, चारकोल या पेपर को कभी भी हीट देते हैं, उसको आग लगाते हैं, वो क्या करता है, आग पकड़ लेता है और जलना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, उसके कारण क्या धुआँ निकलता है ना, गैसेस निकलती हैं, ठीक है। देखो पहले वो क्या था, पेपर था, वो उसकी प्रॉपर्टीज जो उसका केमिकल कंपोजिशन डिफरेंट थी। जैसे ही उसको टेम्परेचर इंक्रीज़ किया तो उसमें केमिकल चेंज आ गया। केमिकल चेंज होने के कारण क्या प्रोड्यूस हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड गैसेस, और जो है आपके पास लाइट भी रिलीज़ होती है, हीट भी रिलीज़ होती है, गैसेस तो होगी होगी और ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप ऑफ चेंज को क्या बोलते हैं, केमिकल चेंज। केमिकल चेंज वो चेंज होते हैं जिसमें केमिकल प्रॉपर्टीज सब्सटेंस की फिजिकल चेंज होंगी तो साथ में, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो जाएँगी जैसे, ठीक है, सारी हो। तो क्या है, burning a substance in the presence of air और oxygen will release the large amount of heat and light is called combustion. Combustion उन्होंने इसमें बताया है कि ये प्रोसेस को जब भी कोई सब्सटेंस गर्म होता है, हीट करता है, बर्न करता है, सॉरी आग पकड़ता है in the presence of oxygen, क्योंकि ऑक्सीजन होगी तभी भी तभी कोई चीज़ जलेगी, अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट ना ना हो तो कोई भी चीज़ नहीं जलती है, ठीक है। अब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब भी कोई चीज़ जलती है तो उससे large amount of heat and light निकलती है, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कंबस्चन प्रोसेस। और इसमें क्या होता है, जो मैटर है आपके पास, चाहे वो कोई भी मैटर है, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कन्वर्ट होता है, लाइट एंड हीट में कन्वर्ट होता है। तो इसमें क्या आता है, केमिकल चेंज। आपको स्मेल भी किसी किसी के जलने पे आपको स्मेल भी दिखाई महसूस होती है, या फील मतलब स्मेल भी आप करते हो उसको डिफरेंट टाइप की। तो ये सारे चेंजेस क्या हैं, केमिकल चेंज। हीट को लगा, हाँ, लगाने से हमने पहले पढ़ा है कि फिजिकल चेंज होता है, फिजिकल स्टेट चेंज हो जाती है, ठीक है, जो पिछला पॉइंट था। फिजिकल स्टेट वैसे सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड में गैस, लेकिन केमिकल चेंज भी होते हैं उसमें, ठीक है, मतलब केमिकल कंपोजिशन भी उसकी चेंज हो जाती है।